हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? यार सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, क्योंकि अभी अभी तक मैंने जो भी जितना भी वीडियो डाला है आपने इसको बहुत सपोर्ट किया है और इसके लिए आपका शुक्रिया है। तो आपने बहुत सपोर्ट किया मेरी वीडियो को। और आज का जो वीडियो है जी आपके क्वेश्चन के ऊपर है, जो आपने अभी तक मेरी वीडियो के ऊपर जो भी आपने अपना सवाल पूछे हैं, तो मेरे पास इतना कभी इतना टाइम नहीं होता कि पूरा हर एक का मैसेज मैं चेक करूँ उसमें, तो इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दिया करूँगा आपके लिए। तो आपने अभी तक जि, जितने भी क्वेश्चन मुझसे पूछे हैं मेरी वीडियो में, टोटल जितने भी आदमी ने पूछे हैं, तो मैंने सबका एक रिपोर्ट बनाया है। तो उस वो सभी क्वेश्चन के मैं आंसर आपको ये वीडियो में दूंगा। तो अब अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं और भी बनाता रहता हूँ और अपने चैनल पे डालता रहता हूँ। सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़ इस चैनल को। और अभी तक जो आपने आप, आपके क्वेश्चन है तो उसका मैं आंसर अभी ये वीडियो में देने वाला हूँ। ये Q and N A video होने वाली है हमारी। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है ये सिक्योरिटी के क्वेश्चन है जो आपने मुझसे पूछे हैं दुबई जाने के लिए या फिर काम के बारे में, ये उनके क्वेश्चन के आंसर देने वाला हूँ मैं। ठीक है गाइस, तो पहला क्वेश्चन है रविंदर सिंह का। तो उन्होंने पूछा है आ, हम कैसे जाएं, तो यानी कि हम कौन से काम में जाएं, कैसे जाएं। तो भाई आपको फ़ौरन अगर आपको जाना है तो जाना के लिए सबसे पहले आपको किसी कंपनी में इंटरव्यू देना होगा। कोई सी कंपनी में रिक्वायरमेंट होती है दोस्तों काम की, तो उसमें आप इंटरव्यू दीजिए, आपका सिलेक्शन होगा, उसके बाद ही आप जा सकते हो। जो काम पहले आप डिसाइड करिए कि आपको कौन से काम में जाना है, कौन सा काम आप करना चाहते हो। जो भी काम आपको करना है आप वो काम अपना चूज़ कीजिए, वो काम में आप जाइए। उसके लिए इंटरव्यू देना होगा कंपनी को, या तो आप ऑनलाइन ढूंढिए कंपनी को, या तो फिर आप अपने सिटी में आपके कंपनी वाले आते हैं बाहर फ़ॉरेन से, तो उनके साथ सब कॉन्टैक्ट करके उनको इंटरव्यू देना होगा। ठीक है दोस्त, अगर आपको कोई और क्वेश्चन है तो आप मेरे को प्लीज़ कमेंट करिए। और दूसरा क्वेश्चन है जो पूछा है, उनका नाम है सोनू सनीटा। सोनू सनीटा ने पूछा है, सर इंटरव्यू में क्या क्या पूछते हैं, इंग्लिश में होती है। तो सर इंटरव्यू में क्या क्या पूछते हैं उसके लिए मैंने अलग से वीडियो एक बनाया था कि इंटरव्यू में के जो भी क्वेश्चन होते हैं सिक्योरिटी के, तो आप प्लीज़ मेरा नीचे वीडियो चैनल में जाकर वीडियो देखिए सिक्योरिटी के क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन आंसर के ऊपर, उसमें मेरा आपको वीडियो मिलेगा। उसमें मैंने पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है आपको कि सिक्योरिटी के इंटरव्यू में क्या क्या पूछते हैं। ठीक है दोस्त, उसके बारे में इंग्लिश में होती है क्या, तो जी हाँ इंग्लिश में होती है, क्योंकि आपको दूसरी कंट्री में फ़ॉरेन में जाना है, उसके लिए थोड़ी बहुत इंग्लिश आपको दोस्त आनी बहुत ज़रूरी है। बेसिक इंग्लिश तो आपको आती होगी ना, तो वो आपको बोलनी बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आपको इंग्लिश बोलनी पड़ेगी, इसके लिए आपको थोड़ा बहुत इंग्लिश आप सीख लीजिए। तो जो थोड़े बहुत एजेंट होते हैं वो हिंदी में भी लेते हैं, तो ज़्यादातर इंग्लिश में ही लेते हैं, तो इंग्लिश आनी बहुत ज़रूरी है।
इसके बाद में तीसरा जो क्वेश्चन पूछा है वो है दानिश टनोली। इनका कहना है ब्रो ट्रांसगार्ड कंपनी कैसी है security guard के लिए? तो आपको मैं बताना चाहता हूँ ट्रांसगार्ड कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है दुबई में। ट्रांसगार्ड सबसे बेस्ट कंपनी है, तो वो सैलरी पूरे टाइम पे देती है। पर इसका हाँ ये इंटरव्यू बहुत टफ होता है ट्रांसगार्ड का, बहुत बहुत कम आदमियों को रखती है। तो बहुत अच्छी कंपनी है, आप इसमें जा सकते हो। तो चौथा क्वेश्चन है एमडी शाहरुख अलाम, तो उन्होंने पूछा है भाई फ्रेशर के लिए कौन सी जॉब में वहाँ पैसा है? तो दोस्त मैं आपको बताना चाहता हूँ एमडी को, एमडी शाहरुख को, तो फ्रेशर के लिए यार अगर आपको जाना है सबसे पहले तो आप सिक्योरिटी में अप्लाई करिए अगर आप फ्रेशर हो, क्योंकि इसमें आपका एक्सपीरियंस बनेगा सिक्योरिटी का। अगर और नए आपको तरीके मिलेंगे सिक्योरिटी में, आप ऑफिसर बन सकते हो, सुपरवाइज़र बन सकते हो, आपका सैलरी भी डबल हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपका फ्रेशर में किसी दूसरी जगह में बनता है, जैसे प्लम्बर में होता है, इलेक्ट्रीशियन में होता है, वो काम में भी आप जा सकते हो। ज़्यादातर तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप सिक्योरिटी में जाइए अगर आप फ्रेशर हो, सिक्योरिटी में आपका अच्छा रहेगा स्कोप। तो छठवां क्वेश्चन जो पूछा है वो है अशु कुमार। तो अशु कुमार जी बोलते हैं और अगर वहाँ पे हम आए तो कौन सा सीख कर आएँ, काम कौन सा सीख कर आएँ? इनका कहने का मतलब है कि अगर हम दुबई में हैं तो कहाँ कौन सा काम सीख कर आएँ। तो यार देखो, काम अगर आपने कोई भी सीखा हुआ है तो वो जाया तो जाता नहीं है, वो कहीं ना कहीं काम आ जाता है आपके। तो अगर आप दुबई में काम सीख कर आए तो एक प्लम्बर का काम सीखिए या फिर इलेक्ट्रीशियन का काम सीखिए, ये काम बहुत अच्छे हैं, आपको वहाँ पर मुनाफा होगा। तो अगर आपके पास कोई डिग्री है तो आप उसका काम सीख कर आइए, प्लम्बर का बेस्ट है या फिर इलेक्ट्रीशियन का काम बेस्ट है आपके लिए। तो छठवां क्वेश्चन पूछा है हमराज तिवारी ने, बोलते हैं अनपढ़ के लिए जगह काम है क्या? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो वहाँ पे सबके लिए काम है, फॉरेन में सब लोगों के लिए काम है, आपके लिए भी काम है। आप पहले मुझे एजुकेशन बताइएगा कितना है आपका, सबके लिए काम है दोस्तों। आपको इंटरव्यू देना होगा, थोड़ी बहुत बेसिक इंग्लिश की ज़रूरत है, सबके लिए काम है। तो सातवां क्वेश्चन है सुशंद्रा सिंह का, उन्होंने बोला है भाई हाइट कितनी होनी चाहिए? तो हाँ दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हाइट अगर तो आप लंबे आदमी, वैसे तो अगर लंबा ज़्यादा लंबा आदमी होता है, फिट फाट होता है, तो उसको पहले सेलेक्ट करते हैं सिक्योरिटी में। तो अगर आपकी हाइट आप लगा लो पाँच फुट पाँच इंच या छः इंच के ऊपर है तो अच्छा है, आपको सिलेक्शन के लिए इतना प्रॉब्लम नहीं होगा। तो पाँच फुट चार के नीचे या तीन के नीचे थोड़ा मुश्किल हो सकता है, इसके ऊपर होगा तो बहुत अच्छा है।
ठीक है दोस्त, तो आठवां क्वेश्चन पूछा है गिसिंग लामा ने, सॉरी अगर मैं ना किसी का नाम गलत ले रहा हूँ। इसका मतलब इनका कहने का है five point five feet can apply. Yes sir, you can apply for five five point five inch के लिए, फिट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। नौवां क्वेश्चन है मनीष जोशी का, इन्होंने बोला है security guard job apply English must है। जी, इनका कहने का कि security guard के लिए इंग्लिश मस्ट है अप्लाई करने के लिए। तो सर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसके लिए इंग्लिश बहुत मस्ट है, ज़रूरी है। आपको इंग्लिश आनी बहुत ज़रूरी है। अगर आपको फ़ॉरेन में किसी भी काम में जाना है, थोड़ी बहुत बेसिक बहुत ज़रूरी है इंग्लिश, क्योंकि आपको वहाँ पे इंग्लिश बोलनी पड़ेगी। हर किसी के साथ नहीं, पर किसी किसी के साथ इंग्लिश बोलनी पड़ेगी, तो इंग्लिश मस्ट है। आप थोड़ा बहुत इंग्लिश, बेसिक इंग्लिश सीख लीजिए या ट्रेनिंग ले लीजिए थोड़ी बहुत इंग्लिश की जाने से पहले। इंग्लिश मस्ट है। आप इंटरव्यू भी दोगे तो आपको इंग्लिश में सवाल जवाब पूछे जाएंगे इसके लिए। ठीक है दोस्त, तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा, आप बिल्कुल इंग्लिश सीख कर जाइए, थोड़ा बहुत नॉलेज लेकर जाइए। अगर आपको और कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज़ कमेंट करिए, और मेरा बाकी का वीडियो, बहुत वीडियो इसके लिए मैंने डाला हुआ है, आप मेरा चैनल में जाइए, उसमें जो भी आपको वीडियो चाहिए वो आप देखिए, वहाँ पर जाकर आपको और मिलेगा उसमें। तो इसके लिए आपको मैं यही बताना चाहता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए हमारा वीडियो ख़त्म होता है, तो आगे एक और वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ।